नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Cm Hemant का भाषण शुरू होते ही भाजपा का हंगामा, विधेयक की कॉपी फाड़ी। मानसून सत्र के पांचवें दिन सदन की कार्यवाही हंगामे के साथ शुरू हुई। वहीं भोजनावकाश के बाद आलमगीर आलम ने Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक 2023 सदन में पेश किया, जिस पर भाजपा ने हंगामा शुरू कर दिया। इस पर मुख्यमंत्री ने भाषण देना शुरू किया। उसके बाद तुरंत भाजपा विधायक बेल में आ गए। मुख्यमंत्री ने जैसे ही यह बात कही कि केंद्र कई तरह का बिल और अधिनियम लाती है, अभी हाल ही में वन अधिकार कानून को पास किया है। सीएम के इतना कहते ही हंगामा शुरू हो गए। भाजपा विधायक वेल में आकर हंगामा करने लगे, जिससे गुस्साए सत्ता पक्ष के विधायक भी वेल में आकर हंगामा करने लगे। सदन में भारी हंगामा शुरू हो गया। सत्ता पक्ष के विधायकों की मांग पर मुख्यमंत्री ने विधेयक में दो महत्वपूर्ण संशोधन किए हैं। दरअसल Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा भर्ती में अनुचित साधनों की रोकथाम निवारण के उपाय विधेयक 2023 में दो तरह की सजा का प्रावधान था। पहला तीन साल और दूसरा सात साल, जिसमें तीन साल को एक साल और सात साल को तीन साल में संशोधन करते हुए परिवर्तित किया गया। इसकी घोषणा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सदन में की है। Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक 2023 सदन में पास। Jharkhand विधानसभा मानसून सत्र का आज पांचवा दिन है। इस बार Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र काफी हंगामेदार चल रहा है। एक तरफ दोनों पक्ष के विधायक विधानसभा के बाहर हाथों में तख्तियां लेकर एक दूसरे के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ सदन में भी माहौल काफी गर्म रहा। बता दें, सत्र के पांचवें दिन भी विधायक विधानसभा के बाहर प्रदर्शन करते नजर आए। इसके बाद कार्रवाई जैसे ही शुरू हुई तो इरफान अंसारी की टिप्पणी को लेकर भाजपा विधायक शशि भूषण मेहता ने इरफान को ललकारा। दोनों पक्षों में गहमागहमी हुई। पशुपालन के लिए खरीदना चाहते हैं गाय तो सरकार करेगी मदद। Jharkhand सरकार हर साल नई योजनाओं का उद्घाटन करती है। इसके साथ ही सरकार कई पुरानी योजनाओं में बदलाव भी कर उन्हें और बेहतर भी बनाती है। इन योजनाओं के जरिए समाज के जरूरतमंद लोगों के हर शख्स तक लाभ पहुंचाने की कोशिश की जाती है। बता दें, Jharkhand सरकार द्वारा राज्य के किसानों के आय में वृद्धि करने के लिए कई प्रकार की योजनाओं को संचालित की जा रही है। इन योजनाओं से किसान को लाभ प्राप्त हो रहा है। इसके अलावा सरकार किसानों को खेती के साथ पशुपालन के लिए भी प्रोत्साहित कर रही है। ऐसे में Jharkhand सरकार द्वारा एक योजना चलाई जा रही है। इनका नाम मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना है। इस योजना के तहत किसानों को दुधारू पशु खरीदने के लिए सब्सिडी दी जाती है, लेकिन इन दिनों लाभुक खुद को ठगा महसूस कर रही हैं। मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना का उद्देश्य Jharkhand राज्य के पशुपालन सेक्टर को समृद्ध बनाने और किसानों के आर्थिक विकास को सुनिश्चित करने के लिए महत्वपूर्ण है।
मालगाड़ी के पहिए के बीच बैठकर सफर कर रहे थे चार बच्चे। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले से दिल को झकझोर कर रख देने वाला एक वीडियो सामने आया है। दरअसल यहाँ चार बच्चे चलती मालगाड़ी के नीचे चक्कों के बीच बैठकर यात्रा कर रहे थे। घटना चक्रधरपुर रेल मंडल के खनन बहुल क्षेत्र करीबुरु थाना क्षेत्र की है। एक मजदूर ने सेल के मेघा हातुबुरु लोडिंग पॉइंट में एक मालगाड़ी के नीचे चार बच्चे को ट्रेन के चक्कों के बीच सफर करते देखा। यह देख उसके होश उड़ गए। उसने तुरंत मोबाइल से बच्चों का वीडियो बना लिया, फिर फोन करके रेलवे विभाग को इसकी सूचना दी। रेलवे विभाग ने भी बिना देर किए पहले तो मालगाड़ी को रुकवाया, फिर बच्चों को मालगाड़ी से बाहर निकाला। रेल अधिकारियों ने बच्चों को ऐसा करने के लिए डांटा भी और दोबारा ऐसा न करने की हिदायत भी दी है। देवघर श्रावणी मेला में एक माह में करोड़ों की कमाई, उनतीस लाख ने किया जलार्पण। राजकीय श्रावणी मेला 2023 के संबंध में देवघर मीडिया सेंटर प्रांगण में उपायुक्त विशाल सागर ने मीडिया को एक माह के श्रावणी मेला का लेखा जोखा प्रस्तुत किया। इस दौरान उपायुक्त विशाल सागर ने श्रावणी मेला के संबंध में 4 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक की जानकारी दी, जिसमें जलार्पण करने वाले कंवरियों की संख्या, मंदिर सहित अन्य मद से प्राप्त राजस्व और सरकार के द्वारा की गई व्यवस्थाओं से कितने लोगों ने लाभ उठाया आदि की जानकारी दी। उपायुक्त विशाल सागर ने बताया कि 4 जुलाई से 31 जुलाई तक श्रावणी मेले में कुल उनतीस लाख श्रद्धालुओं ने जलार्पण किया है। सुरक्षा के दृष्टिकोण से 635 मजिस्ट्रेट की प्रतिनियुक्ति की गई। वहीं संतानवे सौ उनतीस पुलिस बल, एनडीआरएफ की 50 और सीआरपीएफ की चार कंपनियां भी तैनात की गई है। वहीं मेला क्षेत्र में इक्कीस अस्थायी थाने खोले गए, ग्यारह टीओपी भी बनाए गए हैं। इरफान अंसारी के बयान पर बीजेपी का पलटवार। आदिवासी को लेकर कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी के द्वारा की गई विवादास्पद टिप्पणी के बाद सियासत जारी है। बीजेपी के राष्ट्रीय सचिव और Ranchi के मेयर रही आशा लकड़ा ने निशाना साधते हुए कहा है कि क्या ऐसी टिप्पणी अगर कोई सामान्य व्यक्ति करता है तो उसके खिलाफ एससी एसटी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज होता है, लेकिन क्या कांग्रेस पार्टी बताएगी कि उसने इरफान अंसारी पर इस अभद्र टिप्पणी के खिलाफ क्या अनुशासनात्मक कार्रवाई करेगी। बीजेपी प्रदेश कार्यालय में मीडिया कर्मियों को संबोधित करते हुए भाजपा के राष्ट्रीय सचिव आशा लकड़ा ने कहा है कि कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी जिस तरह का बयान देते रहे हैं उससे उनका अहंकार झलकता है। हाल ही में वे हिंदू वोट नहीं देंगे तब भी वह जीत जाएंगे, यह बयान अहंकार नहीं तो और क्या है। Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक पास, बीजेपी ने फाड़ी बिल की कॉपी। Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक 2023 में कुछ मामूली संशोधन के साथ ध्वनि मत से पारित हो गई है। पहली बार कदाचार करने पर तीन साल की जगह एक साल की सजा और दूसरी बार कदाचार करते पकड़े जाने पर सात साल की जगह तीन साल की सजा होगी। सदन की कार्रवाई शुक्रवार चार अगस्त को ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है। बता दें, बिना जांच के छात्रों की गिरफ्तारी से जुड़े संशोधन को सीएम ने दरकिनार कर दिया है। कहा है कि डर और भय उन संस्थाओं और परीक्षार्थियों पर होना चाहिए। कुछ लोगों की वजह से लाखों छात्र प्रभावित होते हैं। विनोद सिंह ने कहा है कि इस विधेयक को नकल करके ही बनाया गया है। इसमें कई जगह अधिनियम की जगह अध्यादेश शब्द लिखा हुआ है। प्रभारी मंत्री ने संशोधन की मंजूरी दी है। सदन में कान पकड़कर माफी मांगे इरफान, नहीं तो कर देंगे ऐसी की तैसी शशि भूषण। मानसून सत्र के पांचवें दिन प्रश्नकाल के दौरान कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी भाजपा विधायकों के निशाने पर रहे। एक वक्त ऐसा आया जब लगा कि मारपीट तक हो जाएगी। इरफान अंसारी पर भाजपा विधायक शशि भूषण मेहता इस कदर आग बबूले थे कि बाह चढ़ाते हुए उनकी तरफ जा बढ़े। इसी बीच कांग्रेस विधायक उमाशंकर अकेला ने शशि भूषण मेहता को रोका। अगर उमाशंकर अकेला उनको नहीं रोकते तो सदन की गर्मिता तार तार हो सकती थी। दरअसल प्रश्नकाल शुरू होते ही व्यवस्था के तहत भाजपा विधायक शशि भूषण मेहता ने कहा है कि कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने एक अगस्त को सदन में बाबूलाल मरांडी पर टिप्पणी करते हुए आदिवासी समाज के खिलाफ अमर्यादित बात कही थी। इस कथन के लिए उनको सदन में कान पकड़कर माफी मांगनी चाहिए, नहीं तो हम उनकी ऐसी की तैसी कर देंगे। Ranchi के जिला स्कूल में लगी आग, बच्चों को सुरक्षित निकाला गया। राजधानी के कोतवाली थाना क्षेत्र स्थित जिला स्कूल में गुरुवार की सुबह आग लग गई। जिला स्कूल का निर्माण आज़ादी के पहले से हुआ है। इसमें ज़्यादातर इमारती लकड़ियों का प्रयोग किया गया है, इसलिए आग तेजी के साथ पूरे स्कूल में फैल रही है। आग की लपटें धीरे धीरे एक कमरे से दूसरे कमरे की तरफ फैल रही है। वहीं दमकल के वाहन मौके पर पहुंचे हैं, लेकिन दमकल के वाहन स्कूल के अंदर तक दाखिला नहीं हो पा रहे, क्योंकि प्रवेश करने का रास्ता काफ़ी संकरा है। बता दें, आग को तेजी से फैलते हुए देख आनन फानन में सभी कक्षाओं से बच्चों को बाहर निकाल लिया गया, जिससे कोई हताहत नहीं हुआ। आग की वजह से स्कूल के दो कमरे पूरी तरह से जलकर राख हो गए। उनमें मौजूद बेंच और डेस्क भी जल गए हैं। जिला स्कूल में लगी आग इतनी भयानक रूप से फैली कि तीन कमरे को एक एक करके आग के आगोश में आ गए। बाबूलाल मरांडी पर इरफान अंसारी के बयान से सियासत गर्म। बीजेपी नेता बाबूलाल मरांडी को लेकर कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी के बयान पर सदन के अंदर और बाहर जमकर हंगामा हो रहा है। बीजेपी विधायकों में सदन के बाहर प्रदर्शन किया। वहीं इस मुद्दे पर प्रतिक्रिया देने में कांग्रेस के विधायक आपस में बंटते नजर आए। स्वास्थ्य मंत्री सह कांग्रेस विधायक बन्ना गुप्ता ने जहां इरफान अंसारी के बचाव करते हुए भाजपा पर हमला बोला, वहीं दीपिका पांडे सिंह ने कहा है कि वह इरफान अंसारी के बयान के लिए माफी मांगती है। कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी और बन्ना गुप्ता ने अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि क्या ये लोग उस घटना का विरोध करेंगे जिसमें आदिवासी के ऊपर भाजपा का नेता पेशाब करता है। उन्होंने कहा है कि मणिपुर की बेटियों, वहां की जनजातीय महिलाओं के खिलाफ जो हिंसा और बलात्कार की घटना घट रही है, उस पर ये भाजपा वाले चुप क्यों हैं।
Jharkhand के साइबर अपराधी आतंकियों को भेज रहे पैसा। Jharkhand में पहली बार साइबर ठगों और आतंकवादियों का गठजोड़ सामने आया है। पता चला है कि साइबर ठगी के हासिल किए गए पैसे विदेशी आतंकवादियों को भेजे जा रहे हैं। कुछ दिन पहले धुरवा थाना क्षेत्र के सेक्टर दो निवासी नवीन कुमार वर्मा से क्रिप्टो करेंसी में निवेश के नाम पर एक पॉइंट तीन तीन करोड़ रुपए की ठगी हुई थी। इसे लेकर उन्होंने साइबर थाने में केस दर्ज कराया था। इसी तरह साइबर ठगों ने मेट्रोमोनियम साइट के जरिए धनबाद निवासी एक व्यक्ति से भी एक करोड़ रुपए ठग लिए हैं। Jharkhand में भी होगी जातीय जनगणना। Jharkhand सरकार जातीय आधारित जनगणना कराने पर विचार कर रही है। राज्य सरकार की इसकी तैयारी में जुटी है। विधानसभा से प्रस्ताव पारित कर केंद्र सरकार को भेजा जाएगा। जातियों को जनसंख्या के आधार पर नियुक्ति से लेकर अन्य लाभ मिल सके, इसके लिए जाति आधारित जनगणना कराने की मांग लगातार उठती रही है। खासकर राज्य की नियुक्तियों में ओबीसी को आरक्षण के मामले में विधानसभा में स्वर उठते रहे हैं। सत्ता पक्ष और विपक्ष के विधायक लगातार इसके लिए सरकार पर सदन और सदन के बाहर अपनी बात रखते रहे हैं। धन्यवाद।